आज का वीडियो है गाइस कड़ी पत्ते पे। बैकयार्ड में काफ़ी सारा कड़ी पत्ता हमारे लगा रखा है हमने, तो बिल्कुल फ्रेश है। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप स्टोर करके कड़ी पत्ते को रख सकते हैं सुखा के। तो ये मैंने लीव्स कुछ उतार के इस बोल में ऐड कर दिए हैं। अब मैं इसको अच्छे से धो लूँगी ताकि इसकी जो डर्ट है, जो गंदगी इसके ऊपर थोड़ी बहुत लगी हुई है, वो निकल जाए। इसको अच्छे से धो के निचोड़ देंगे, हम पानी को निकाल देंगे। अच्छे से पानी को मैंने निकाल दिया। अब दोबारा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। दो तीन बार इसको अच्छे से आप वॉश कर लीजिए ताकि इसकी जो सारी डर्ट इसके ऊपर लगी हुई है पत्तों के ऊपर या कोई भी कीड़ा वगैरह इसको लगा हुआ है वो निकल जाएगा। वैसे आप कीड़ा वगैरह पहले चेक कर लीजिए ताकि उस पर कोई भी ऐसी चीज़ ना हो। अब मैंने धो के इसको सुखाना है। तो ये मैंने किचन टॉवल लिया है कॉटन का। कॉटन का लेंगे तो बहुत अच्छा वो पानी को सोख लेगा। इसके ऊपर मैंने कड़ी पत्ते को फैला देना है और फिर इसको मैं हम हल्के हाथों से दबा दबा के पोंछ लेंगे ताकि इसका सारा पानी जो है, जो हमने धोया है वो गीला हो गया, तो पानी जो है वो अच्छे से ये किचन टॉवल जो है वो सोख ले। तो हर साइड से हम ऐसे ही दबा दबा के इसको, इसका पानी जो है वो सुखा लेंगे। तो देखिए ये पत्ते अच्छे से सूख चुके हैं, पानी इनका ड्राई आउट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, फ्लेम पे चढ़ाएंगे एक पैन, उसको बिल्कुल स्लो फ्लेम पे रख लेंगे, थोड़ा सा गर्म कर लेंगे और उसके बाद ऐड करेंगे हम इसमें कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते ऐड करने के बाद आ, आप श्योर कीजिए कि फ्लेम जो है बिल्कुल स्लो पे है, सिम पे है। तो इसको हमें चलाते रहना है, अदरवाइज़ ये पत्ते हैं वो जल जाएंगे। हमें इन्हें जलाना नहीं है, जस्ट हमें इन्हें रोस्ट करना है, इनका पानी हमें सुखा देना है, बिल्कुल ये ड्राई कर लेने हैं। तो इसको चलाते रहेंगे ताकि पत्ते जो नीचे के पत्ते हैं वो जल ना जाएं। तो अच्छे से पलट पलट के हम इनको अच्छे तरह से सुखा लेंगे। ड्राई हो चुके हैं अच्छे से, एक प्लेट में निकाल लूँगी और इनको एक दो मिनट के लिए ऐसे ही रख दूँगी ताकि ये ठंडे हो जाएं थोड़े से, फिर हम इनको पाउडर बनाएंगे। तो ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अब हाथों से मसल के हम इनका पाउडर बना लेंगे। आप दोनों हाथों से रब करिएगा और इसका अच्छे से मसल के पाउडर बना लीजिएगा। देखिए ऐसे ही सारा पाउडर हम बना के रेडी कर लेते हैं।
तो देखिए अच्छे से पाउडर बनके बिल्कुल रेडी हो रहा है। तो देखिए व्यूअर्स, कड़ी पत्ते का पाउडर बनके रेडी हो गया है। आप इसको हाथों से ऐसे ही क्रश करेंगे तो ये देखिए इस हद तक ये क्रश हो जाएगा। ये आप इसको ऐसे ही अपनी रेसिपी में, किसी भी रेसिपी में या सब्ज़ी में डालेंगे तो उसका टेस्ट बिल्कुल वैसा ही आएगा। और अगर आप चाहें तो बारीक पीसना है आपको तो आप मिक्सर जार में भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। और इसी मेथड से ये मेरे पास धनिया है, आप धनिया को भी सुखा के रख सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा सारा धनिया है या आपको स्टोर करके रखना है तो इसी मेथड से आप इसको भी ड्राई करके उसका पाउडर बना के या फिर लीव्स को, कड़ी पत्ते के लीव्स को भी रख सकते हो, इसके भी रख सकते हो और वैसे ही कसूरी मेथी को भी आप रेडी करके रख सकते हो।